ये कहानी कमलपुर नाम के गांव की है, जहां किशन नाम का एक व्यक्ति रहता था। उसकी एक बर्तन की दुकान थी। एक दिन उसका बड़ा भाई श्याम उसकी दुकान पर आता है।
और भाई किशन, क्या हाल है?
आइए भैया, आपको यहाँ कैसे आना हुआ? आप मुझे बुलाते तो मैं आ जाता।
अरे कुछ नहीं किशन, बस मुखिया जी के साथ जा रहा था तो सोचा तुमसे मिलते चलो। वैसे तुम्हारा काम कैसा चल रहा है?
अरे कहाँ भैया, काम तो बंद पड़ा है, ग्राहक आते ही नहीं हैं।
वैसे किशन, तू अपना घर बेच क्यों नहीं देता? वो घर सड़क के किनारे है, उसके बहुत पैसे मिलेंगे तुझे।
लेकिन भैया मैं अगर वो घर बेच दिया तो मैं कहाँ रहूँगा?
अरे क्या किशन, बस इतनी सी बात, तुम मेरे घर रह लेना, आखिर हुआ घर तेरा भी तो है। देख किशन, मैं एक डीलर को जानता हूँ, वो बहुत अच्छी खासी तेरे घर के पैसे दे रहा है। अच्छा अब मैं चलता हूँ, अगर तुझे अपना घर बेचना हो तो मेरे घर आ जाना।
किशन पूरा दिन अपने भाई के कहे बातों में डूबा हुआ होता है। रात को किशन जब घर जाता है तो अपनी पत्नी को सारी बात बताता है तो उसकी पत्नी भी मान जाती है। अगले दिन किशन अपने परिवार को लेकर अपने भाई के घर चला जाता है। किशन को अपने घर आया देख श्याम बहुत खुश हो जाता है,
अरे किशन, तू आ गया, आजा बैठ, मुझे लगा कि तू नहीं आएगा।
लेकिन श्याम की पत्नी कामना खुश नहीं होती है। वो श्याम से कहती है,
क्या जी आप ये किन गरीबों को उठा लाए?
अरे कामना, धीरे बोलो, बस कुछ दिनों की ही बात है, कुछ दिन एडजस्ट कर लो, हमारा काम पूरा होते ही हम इन्हें धक्का मारकर घर से बाहर निकाल देंगे।
उसी दिन से श्याम उसके घर का कागज़ अपने नाम का बनवाता है और उस पर किशन का अंगूठा लगवा लेता है। कुछ दिनों बाद श्याम किशन की सारी जमीनों को एक बड़े डीलर के हाथों बेच देता है और सारे पैसे अपने पास रख लेता है। एक दिन किशन अपने भाई श्याम से कहता है,
भैया मेरा मन बहुत घबरा रहा है, आप मुझे मेरे पैसे दे दो, मैं यहाँ से चला जाऊँगा।
कैसे पैसे? मेरे पास तेरे कोई पैसे नहीं है। वो डीलर धोखेबाज निकला, उसने तेरे जमीन एक कंपनी को बेच दिया और ये देश छोड़कर भाग गया। तेरा नसीब ही खराब है, तो मैं क्या कर सकता हूँ। और हाँ, तू अब यहाँ से चला जा, क्योंकि अब मैं तेरा खर्चा नहीं उठा सकता।
लेकिन भैया मैं कहाँ जाऊँगा?
ये सब मुझे नहीं पता, तू अभी मेरे घर से चला जा, नहीं तो मैं अभी तुझे अपनी पत्नी से कहकर धक्के मारकर घर से बाहर निकलवा दूंगा।
किशन अपने परिवार को लेकर श्याम के घर से चला जाता है।